England women versus South Africa women एक बहुत ही तगड़ा मैच होगा ICC women's T twenty world cup 2024 में। और आज एक ही मैच है, साढ़े सात बजे मैच है, शारजा में होगा। इन डेप्थ कवर करेंगे दोनों ही टीम के बारे में दोस्तों इस वीडियो में। कुछ पॉइंट्स रहेगा इस वीडियो में, जैसे कि शारजा स्टेडियम के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल्स में, क्या कुछ हो सकता है इस वेन्यू में आपको पता चलेगा वीडियो में। पूरा वीडियो देखते हो तो दोस्तों एक परफेक्ट टीम आपको मिलेगा small league and grand league के कॉम्बिनेशन के साथ। बट स्टिल मैं इस मैच का और अगले मैचेस के जैसे कि ई सी सी टी टेन और अदर्स मैचेस का ई सी सी का ऑलरेडी वीडियो लाइव है, जाके चेकआउट भी कर सकते हो। फाइनल कवरेज प्रोवाइड करूंगा टेलीग्राम पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी एडेड है। अभी आते हैं इस मैच के Analysis पॉइंट में। अब देखो ये वेन्यू में ना शारजा क्रिकेट स्टेडियम में इस साल जो मैचेस हो रहा है ना, 118 पे 7, 93 पे 7, 119 पे 7, 116 पे 10, 169 फॉर 10। फर्स्ट इनिंग्स में 7 7 7 और दो बार 10 विकेट गिरा है। और दोस्तों अगर देखोगे सेकेंड इनिंग्स में 97 फॉर 7, 94 फॉर 4, 103 पे 7, 85 फॉर 9 और 170 बना। ये तो छोड़ो दोस्तों, ये उससे पहले वनडे सीरीज़ में हुआ था जहाँ पे रन ज़्यादा बने थे। अदरवाइज देखो टी ट्वेंटी में तो रन कम बन रहा है और शारजा में ना कंपेयर टू दुबई, दुबई दोस्तों बैटिंग करना ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। यहाँ पे स्पिनर्स बहुत वाइटल होते हैं, पेसर्स में से जो कटर डालते हैं वो बहुत ज़्यादा वाइटल होता है, तो बॉलर्स टाइट करके चलो इस वेन्यू में। हेड टू हेड में अब तक पाँच मैचेस हो चुके हैं, चार इंग्लैंड ने विन किया, एक साउथ अफ्रीका ने। और ये रिसेंट हेड टू हेड है, बहुत पास्ट में मैंने नहीं किया, 2022 से बता रहा हूँ। तो एक क्लियर डोमिनेंस दिखेगा आपको दोस्तों इंग्लैंड से, जिनका रिसेंट टी ट्वेंटी फॉर्म भी बहुत अच्छा है। एक के अलावा सभी मैचेस जीत के आ रहे। साउथ अफ्रीका ने दो मैच हारा है दोस्तों। यहाँ पे साउथ अफ्रीका से देखोगे तो लॉरा उल्वर्ट तज़मिन ब्रिट्स के साथ open, Anneke Bosch, Marizanne Kapp, Sune Luus, Chloe Tryon और Nadine de Klerk, Amy Duckson होगा बैटिंग ऑर्डर। अगर ये टीम से मैं सजेस्ट करूंगा दोस्तों, बैटिंग जो है हेवीली डिपेंड करेगा Laura Wolvaardt, Tazmin Brits, Marizanne Kapp और लोअर ऑर्डर में क्लोई टायरन, इन चार प्लेयर के ऊपर दोस्तों साउथ अफ्रीका का बैटिंग डिपेंडेंट है। लॉरा उल्वर्ट इस मैच में सभी बैक करेंगे और अपन भी दोस्तों बैक करने वाले हैं। लास्ट मैच में 59 बनाया, उससे पहले वार्म अप में 29 33, टी ट्वेंटी में उससे पहले 45 26 11। अच्छे फॉर्म में अच्छा प्लेयर भी है, 35 का एवरेज। ये दोस्तों अपना ड्रीम फॉर्म चल रहा है इनका। और अभी अटैकिंग भी बहुत ज़्यादा खेलती है, स्ट्राइक रेट भी इनका हाई हो चुका है, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। इनके साथ ओपन करेंगी तज़मिन ब्रिट्स, सत्तावन मैच में 31 का एवरेज, 1300 रन। लास्ट मैच में इन्होंने सत्तावन रन बनाया, उससे पहले 22 वार्म अप में।
पाकिस्तान में जाके एक छप्पन के अलावा ज़्यादा कुछ खास किया नहीं था। एनिका बॉश मैं फिलहाल प्रेफर नहीं करूंगा। सत्ताईस T twenty average but recent form बहुत ही ख़राब, ना वार्म अप ना टी ट्वेंटी आई। एक मैच टी ट्वेंटी में चालीस बनाया बट स्टिल प्रेफर नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ओपोनेंट टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है, स्पेशली उनका स्पिन अटैक बहुत तगड़ा है। दोस्तों तस्बिन ब्रिट्स भी आप रोटेशन कर सकते हो। मरिजाना कैप को कैप बीसी बना लेना, ओपोनेंट का स्पिन बहुत अच्छा है। मैं बोलूँगा कि मरिजाना कैप अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है ना तो कैप बीसी बनाओ, मना नहीं है। अगर बॉलिंग सेकेंड इनिंग्स में होता है तो एज अ प्लेयर भी जा सकती हो। प्लेयर तो अच्छा है बट सेकेंड इनिंग्स में दोस्तों पेस पिच से अगर थोड़ा भी सपोर्ट कम हुआ, जो मुझे लगता है कि कम होगा, और ये बिकॉज ये मैच शारजा में है तो यहाँ पे स्पिनर्स ज़्यादा रोल में आएंगे, बहुत ज़्यादा यहाँ पे मूवमेंट नहीं मिलेगा। दुबई जैसा मूवमेंट मुझे नहीं लग रहा शारजा में मिलने वाला है। स्टिल मैं अपनी टीम में रखूंगा। बॉल फर्स्ट हुआ तो कैप बीसी भी बना सकते हो, but ball second as a player लेना, अच्छी प्लेयर है। ओपोनेंट के पास बहुत ज़्यादा स्पिनर्स है, मुझे लगता है कि मर्जाना कैप को थोड़ा तो दिक्कत होगा क्योंकि ओपोनेंट पूरा स्पिन अटैक से भरा हुआ है। सुने लूस अगर देखते हो टी ट्वेंटी में 120 मैच, 1300 प्लस रन, एक सौ तिहत्तर ओवर, इक्यावन विकेट। ट्राई कर सकते हो इफ यू वांट। ये बॉलिंग करेंगी। लास्ट मैच में दो ओवर डाला, वार्म अप में zero wicket zero wicket, but T twenty में उससे पहले पाकिस्तान में जाके बॉलिंग किया, ठीक ठाक ऑप्शन। क्लोई टायरन टी ट्वेंटी में 102 मैच में 1190 रन, 177 ओवर, 36 विकेट, चार ओवर। ये ना बॉलिंग पूरा करने वाली है, स्पिन अच्छी खेलती है, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगी। ग्रैंड लीग डिफरेंशियल कैप डीसी भी बना सकते हो ball first, but as a player मेरे हिसाब से जरूर होना चाहिए। Nadine de Klerk recent form बहुत अच्छा नहीं है, वार्म अप में विकेटलेस, टी ट्वेंटी में उससे पहले विकेटलेस, छप्पन टी ट्वेंटी में बयालीस विकेट, एक सौ चालीस ओवर, पाँच सौ सत्ताईस। Last year T twenty world cup में ये अच्छी फॉर्म में थी। रिसेंटली मैंने देखा कि इनका फॉर्म थोड़ा सा डिप करते हुए। एनी डर्कसन, इनका back of the hand slower ball अच्छा है, लास्ट मैच में एक ओवर में जीरो विकेट, बट हाँ बहुत रन भी कंसीडर करती है। तेरह टी ट्वेंटी तीन ही विकेट, तेरह ओवर सत्तर रन, ओवर कंप्लीट नहीं है इनका। सिनोल जाफ्ता अभी मैं प्रेफर नहीं करूंगा। एबंगा खाका में भी बॉल फर्स्ट ले सकते हो। बासठ टी ट्वेंटी में पचास विकेट, लास्ट मैच में विकेट लेस थी, अच्छी बॉल डाल रही थी, बट डेथ ओवर चाहिए अगर इनको विकेट चाहिए तो, बट डेथ ओवर में इंट्रोड्यूस होगा नहीं होगा क्वेश्चन मार्क है। नेडन डी क्लर्क अक्सर डेथ में कर जाती है और लास्ट मैच में भी कराई थी। ननकुल मलावा बावन मैच में अड़तीस विकेट, लास्ट मैच में चार विकेट, इस पिच पे स्पिनर प्ले में आ रहा है तो मेरे हिसाब से सेफ है बैक करना। तुमी सेखुकुने बेंच में S Naidu leg break bowler, तीन टी ट्वेंटी छः ओवर में एक विकेट, कंट्रोल कम है दोस्तों नायडू का। तुमी सेखुकुने राइट आर्म मीडियम, दोस्तों आयंडा ह्यूबी टी ट्वेंटी में दो मैच सात ओवर दो विकेट, मिकी डी रीडर मैं इग्नोर करूंगा। अब आ, इनके over distribution Kapp Khaka Mlaba power play में करेंगी, डेथ में नेडाइन डी क्लर्क, क्लोई टायरन और दोस्तों एबंगा खाका करते हुए दिखेंगी। Over distribution Kapp power play plus एक ओवर मैक्सिमम पीछे, otherwise power play and middle over में ओवर खत्म होता है इनका। खाका पावर प्ले में किया और एक ओवर पीछे किया एटीन्थ ओवर।
Nonkululeko Mlaba completely middle over, Tryon death में आए थे दोस्तों लास्ट मैच में, एंड मुझे लगता है कि ट्रायन ना राइट ही बेटर हुआ तो पावर प्ले में भी आ सकती है और डेथ ओवर में भी ये बॉल करा सकती है। कंट्रोल अच्छा है, मेरा मानना है कि नॉनकुलुलेको मलावा से भी ज़्यादा अच्छा कंट्रोल दिखा रही है Chloe Tryon. Nadine de Klerk last match में ट्वेंटी ओवर बट विकेटलेस, डक्सन नौ और ग्यारह तेरह सुन लूस ने कराया था ओवर। चलते हैं इनका ओपोनेंट इंग्लैंड वुमेन की तरफ, बट उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो, जुड़ जाओ टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेंगे। इंग्लैंड से Danni Wyatt open with Maia Bouchier, Nat Sciver Brunt, Heather Knight, Alice Capsey, Amy Jones, Danielle Gibson होगा बैटिंग ऑर्डर। ये टीम से अगर देखोगे ना, डैनी वेट आपके लिए स्टार प्लेयर रहेंगी। 160 टी ट्वेंटी में 2800 प्लस रन, 127 ओवर 46 विकेट। बॉलिंग तो अभी कम कराती है, अच्छी स्पिन खेलती है, मस्ट पिक प्लेयर है। मेरे मानना है कि बैटिंग सेक्शन में लॉरा वोल्वार्ट, डैनी वेट ऑलमोस्ट बराबर का सेफ ऑप्शन है, दोनों अच्छी प्लेयर है, बट लॉरा वोल्वार्ट को ज़्यादा क्वालिटी स्पिन खेलना पड़ेगा, ज़्यादा क्वालिटी बॉलर खेलना पड़ेगा compare to Danni Wyatt. Danni Wyatt को वही प्रॉब्लम होगा कि पावर प्ले में मैरिजाना कैप को निकालना है, अदरवाइज रन आ सकता है। माया बुशेर, ये चांसेस मुझे इनके कम दिख रहे हैं कि पावर प्ले में ये मैरिजाना कैप को देख के निकाल दे, क्योंकि अटैकिंग क्रिकेट खेलती है हमेशा और विकेट थ्रो करके आती है। टी टी ट्वेंटी में पैंतीस मैच तेईस का average three five hundred thirty eight run, फिलहाल मैं प्रेफर नहीं करूँगा। नेट सिवर ब्रंट टी ट्वेंटी में एक सौ बाईस मैच में पच्चीस सौ प्लस रन है, टू एट्टी नाइन ओवर, छियासी विकेट, सेफ ऑप्शन है, टीम में रखेंगे। और देखो इस टीम के पास ना पेसर दो है, एक है नेट सिवर, दूसरा है डैनी गिब्सन, तो हाई चांस है ये आपको ओवर करते हुए दिखेंगी, दो से तीन ओवर पक्का। लास्ट मैच में चार ओवर कंप्लीट कराई थी और डेथ में भी आए थे, बढ़िया प्लेयर है अभी के लिए नेट सिवर ब्रंट। और स्पिनिंग ट्रैक है, थोड़ा स्लो ट्रैक है, बैटिंग से शायद बड़ा इसको ना आए। हेदर नाइट 119 मैच 2000 प्लस रन, 98 ओवर, 21 विकेट। और डिफरेंशियल ले सकते हो, कैप पावर प्ले में बहुत अच्छी बॉल डाल दिया, अगर विकेट निकाल गया तो दोस्तों मिड ओवर्स में ना हेदर नाइट से आपको बड़ा इनिंग्स आ सकता है, तो differential specially bat first use कर सकते हो। अगर देखोगे चार्ली डीन, ये तो अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट उससे पहले एलाइस कैप्सी आएंगी। आ, ये शायद वन डाउन भी बैटिंग कर सकती है, ठीक है, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा अप्स एंड डाउन हो सकता है इनका। कंफर्म इनका बैटिंग ऑर्डर ये जो मैं आपको शो कर रहा हूँ ये वाला नहीं है, ये वन डाउन भी बैटिंग कर सकती है एलाइस कैप्सी। चौंतीस टी ट्वेंटी है, छः सौ प्लस रन, उन्नीस ओवर पाँच हो गए, लास्ट मैच में नौ। स्पिन ठीक ठाक खेलती है, चाहो तो ऐड कर सकते हो, बट स्लो ट्रैक है और इनको थोड़ा बैट में बॉल आना पसंद है, ये निकल के खेलती है, स्लो ट्रैक है तो एलिवेशन शायद दोस्तों मुझे लगता है बॉल रुक के आएगा तो इनको दिक्कत होगा, आ, क्योंकि ये बैकफुट में कम और निकल के ज़्यादा खेलती है एलाइस कैप्सी, सामने से ज़्यादा खेलती है। और जो स्लो ट्रैक्स होते हैं उसमें जितना पीछे से खेला जाएगा उतना मेरे हिसाब से अच्छा है, सामने होगा तो दोस्तों बॉल रुक के आएगा तो दिक्कत होगा, फ्री फ्लो बैटिंग यहाँ पे मुश्किल है और क्योंकि रोटेट करना पड़ेगा, और कैप्सी बड़े शॉट्स खेलती है down the ground specially. Amy Jones ये भी नियर अबाउट सेम ही नेचर का प्लेयर है, अटैकिंग क्रिकेटर है, स्वीप अच्छा है इनका, विकी में ऐड कर सकते हो। देखो इनका ओपोनेंट का विकी कुछ खास नहीं है और ये बहुत खास है कंपेयर टू वो दोस्तों सिनोल जाप्ता, तो हम लोग इनको ही बैक करेंगे।
डैनी गिब्सन अठारह मैच में पैंतालीस ओवर नौ विकेट बॉलिंग करा सकती है, बट लास्ट मैच में नहीं कराया, सात रन, बट कभी भी किसी भी दिन करा सकती है। तो मैं एस एम एस एल में नहीं लूँगा, बट जी एल में मैं प्रेफर करूँगा कि आप भी ट्राई कर सकते हो इनको, ठीक है। अच्छा खासा बॉल लाइन लेंथ है इनका, थोड़ा सा हिट the deck bowler है, विकेट मिल सकता है इनको अगर बॉल करते हैं तो। Sophie Ecclestone star player, cap BC option, last match में विकेटलेस, दो चांस छुटा था इसके बॉल में, बहुत ही कमाल की प्लेयर है, मस्ट have है, गो टू प्लेयर रहेंगी। चार ओवर विकेटलेस, आठ रन बैटिंग से एक कैच लिया था। टी ट्वेंटी में छियासी मैच में एक सौ छब्बीस wicket, top performer world women's cricket के बॉल बॉलर्स में से टॉप रैंक है, शायद टी ट्वेंटी और वनडे में टॉप रैंक भी इनका ही है। Charlie Dean wicket taker 29 में छत्तीस विकेट, इस पिच में जहां पे बॉल नीचे रहता है दोस्तों, चार्ली डीन मेरे हिसाब से अच्छी डिफेंशियल बन सकती है। चार ओवर दो विकेट चार रन लास्ट मैच में, मस्ट भी प्लेयर है, डेथ में आई थी। सारा ग्लेन ये भी सेफ है, चार ओवर में एक विकेट, बढ़िया ऑप्शन है। इनका स्पिन कम होता है बट ये विकेट टू विकेट बॉल करती है, चौंसठ मैच में इक्यासी विकेट। लिंसी स्मिथ सबसे ज़्यादा मैं मानता हूँ दोस्तों सोफी एक्लेस्टन के साथ कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर है तो लिंसी स्मिथ आएंगी। लास्ट मैच में चार ओवर में दो विकेट, रिसेंट फॉर्म करक है और ये द हंड्रेड में हर मैच में नियर अबाउट दो तीन विकेट करके निकाल रही थी, कमाल की फॉर्म में थी, स्पेशली दो दो विकेट ज़्यादातर मैच में निकाले थे दोस्तों लिंसी स्मिथ। डोमेस्टिक वीडियो एक जीरो विकेट, दस run zero wicket. Lauren Bell तेईस मैच बत्तीस विकेट, प्लेयर अच्छी है बट चांसेस कम है। रिसेंटली वार्म अप में एक विकेट दो विकेट खेलती है तो नेट सिवर का बॉलिंग से रोल रिड्यूस होगा। फ्रेया क्या मिड ओवर में बैटर, उन्नीस मैच उनचालीस ओवर सोलह wicket. Sophia Dunkley hard hitter top order player, मुझे लगता है माया बशीर बहुत खराब नहीं खेला लास्ट मैच तो बैक नहीं होगा सोफिया डंकले इस मैच में, बेस से चांसेस बहुत ही कम है। बेंच में नेटसिवर, लिंसी और डीन, डेथ में एक्लेस्टन, डीन और नेटसिवर, ये ओवर डिस्ट्रीब्यूशन ध्यान देना। नेटसिवर एटीन ओवर डाले थे डेथ ओवर, क्योंकि और कोई स्पिनर है ही नहीं, सॉरी पेसर है ही नहीं, बाकी चारों स्पिनर है, Linsey Smith, Charlie Dean, Sophie Ecclestone, Sarah Glenn. अब इनमें से अगर मैं देखूं तो सोफी एक्लेस्टन आपको एक ओवर डेथ में करते हुए दिखेंगी, इवन डीन भी एक ओवर डेथ में करेंगी, बेसिकली सारा ग्लेन आपको मिड ओवर में करते हुए दिखेंगे। बेंच में sorry head to head players battle अगर देखें तो दोस्तों एक्लिस्टन ने पांच बार आउट करके रखा है दोस्तों लॉरा उल्वर्ट को 97 बॉल में किफ़ायती 96 रन, तो एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस है बट बॉल भी बहुत ज़्यादा है, 97 बॉल्स में रन कम है 96, पांच बार आउट किया है। तीन बार लिंसी स्मिथ बट केवल 22 बॉल में आउट करके रखा है, यहाँ पे ज़्यादा थ्रेट मेरा मानना है कि है। और डीन ने 23 बॉल में बत्तीस रन देते हुए एक बार आउट किया है। एक्लिस्ट लॉरेन बेल को ठीक ठाक खेला, सारा ग्लेन को बहुत ही अच्छा खेला अड़तीस में बावन, नेट सिवर में को पैंतालीस में इक्यावन। चार्ली डीन ने दो बार आउट किया सुन लूस को और दोस्तों सिर्फ सत्रह रन कंसीड किया। एक बार एक्लिस्टन ने चौदह बॉल में नौ और सारा ग्लेन ने चार बॉल में एक। तो सबसे दिक्कत होता है सुन लूस का।
मैरिजाना कैप डीन ने आउट ही नहीं किया, बीस में अट्ठाईस, बट एक्लिस्टन ने देखो चालीस में चौवन रन, थोड़ा अटैकिंग खेला बट दो बार आउट किया। लिंसी स्मिथ 20 बॉल में सिर्फ 11 रन देके दो बार आउट। ये जो प्लेयर है लिंसी स्मिथ, ये आपको बहुत ज़्यादा वाइटल डिफेंशियल कैप डीसी। ग्लेन ने भी दिक्कत दिया, छप्पन में 69 रन और तीन बार आउट करके रखा है। सोफिया डंकले को तीन बार आउट किया मैरिजाना कैप, इकतीस में चालीस, पावर प्ले में अगर होगा तो मुश्किल होगा खेलना इनको। हैदर नाइट देखोगे तो तीन बार कैप ने आउट किया, बट ये डेथ ओवर्स में बॉलिंग करेंगी, मैक्सिमम तीन चार बॉल इसका शायद मिलेगा हैदर नाइट को। तो हैदर नाइट मुझे नहीं दिख रहा है बहुत ज़्यादा थ्रेट है, 100 बॉल में 96 रन तीन बार। ट्राइन ने 30 बॉल में छियालीस रन एक बार आउट किया, बाकी खाका को सोलह में आठ, मलावा को तीन में तीन, सेक्यूको ने आठ में तीन। डैनी वेट देखोगे तो चार बार खाका ने आउट किया, तिरपन बॉल में 82 रन, मतलब अटैकिंग भी खेला है खाका के अगेंस्ट। दो बार ट्रायन ने 21 में 32, थोड़े से डिफेंसिव, और कैप से दिक्कत देखो कितना ज़्यादा हुआ, 100 रन पे चार बार आउट किया, मतलब हर 25 बॉल में एक बार। 100 रन पे 93 रन सिर्फ कंसीड किया, तो दिक्कत तो होता है इनको। नेट सीवर वर्सेस कैप 63 में सिर्फ 57 रन तीन बार आउट किया, दो बार खाका ने आउट किया, 25 में 27, मलावा ने एक बार, सेखुको ने ट्राई नहीं। तो यहाँ पे एक चीज़ तो क्लियर है कि टॉप थ्री जो होगा उनको थ्रेट है मैरिजाना कैप से, स्पेशली मैरिजाना कैप अगर बॉल फर्स्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादा थ्रेट होने वाला है दोस्तों टॉप ऑर्डर्स को। अगर देखोगे इनके लास्ट के कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस हेड टू हेड एक सौ चौंसठ साउथ अफ्रीका 20 ओवर में, इंग्लैंड एक सौ अट्ठावन तक पहुंचा। ब्रिट्स ने 68, 53 उल्वर्ट, कैप ने 27। चेस कर रहे थे इंग्लैंड ने 40 बनाया, सीवर चौंतीस, डैनी वेट इकतीस, हेदर नाइट। बॉलिंग से साउथ अफ्रीका से खाका ने चार विकेट, इस्माइल ने तीन विकेट, नेडन डी क्लर्क ने एक, सोफी एक्लिस्टन ने तीन विकेट निकाले चार ओवर में, तीन में एक लॉरेन बेल। उससे आगे वन सिक्सटी सेवन बनाया दोस्तों किसने, वन सिक्सटी सेवन बनाया था इंग्लैंड ने पाँच विकेट से। कैप्सी पचास, छत्तीस एमी जोन्स, डैनी वेट सैंतीस। डैनी वेट का दोनों इनिंग्स में रन है, शबनीम इस्माइल का दो, मलावा का एक, बॉशे का एक। दोस्तों साउथ अफ्रीका एक सौ इकतालीस तक पहुंचा, लॉरा उल्वर्ट इकतालीस, ब्रिट्स अड़तीस, बत्तीस एनिका बॉश, कैथरीन सिवर ब्रंट एक विकेट, फ्रेया कैम का तीन ओवर में एक, नेट्सबर का एक और दोस्तों चार ओवर में एक विकेट सोफी एक्लिस्टन। उससे पहले इंग्लैंड एक सौ छिहत्तर, सभी हाई स्कोर बनाए, एक्लिस्टन तैंतीस, डैनी वेट तीस, एमी जोन्स, बट डैनी वेट का हर बार रन है, कम है बट रन है, तीस रन। और डिफेंड करते हुए दोस्तों 176, 138 बनाया साउथ अफ्रीका, जहाँ पे तैजमिन ब्रिट्स का 59। तैजमिन ब्रिट्स का भी हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, बट अभी ना लिंसी स्मिथ खेलेंगे जो कुछ दिन पहले तक नहीं खेल रहे थे, बहुत ज़्यादा वाइटल रहेगा ये। नॉनकुले मलावा चार ओवर में तीन विकेट, मसाबता क्लास चार में एक, क्लाइंट क्लोई ट्राइन चार में एक। फ्रेया केम दो विकेट निकाले थे इंग्लैंड से, दो एक्लिस्टन, इजी यंग एक और सारा ग्लेन। देखो एक प्लेयर का नाम आपको बहुत बार दिखेगा, वो है डैनी वेट, और दूसरा प्लेयर मैं मानता हूँ सोफी एक्लिस्टन, तीसरा है दोस्तों ब्रिट्स। इनमें से ब्रिट्स और डैनी वेट सही बताऊं तो बहुत ज़्यादा रिस्की कॉल है, क्योंकि अभी लिंसी स्मिथ और पावर प्ले में मर जाना कैप्स है। अगर सेकंड इनिंग्स में बैट होता है तो वेट को ऐड कर सकते हो। चलते हैं Dream11 टीम में, लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करते हुए जुड़ जाओ। टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक आपको मिलेंगे।
दोस्तों फिलहाल जो मेरा टीम बन रहा है ना England women South Africa women, देखो विकी में कोई चॉइस नहीं है तो एमी जोन्स, लॉरा उल्वर्ट हमारे पास, डैनी वेट, दोनों का रिकॉर्ड देखो लॉरा उल्वर्ट का करेंट फॉर्म अच्छा है बट मैं पर्सनली बिलीव है कि लिंसी स्मिथ को खेलना सबसे ज़्यादा टफ होगा इवन एक्लिस्टन से भी, क्योंकि उनका ना बॉल नीचे रहता है लिंसी स्मिथ का। एक्लिस्टन का बाउंस एटलीस्ट मिलेगा तो स्टाम्प बीट होगा प्लेयर्स, बट स्मिथ का बॉल नीचे रहेगा, वो मिस हुआ तो आउट, कोई बीट होने का यहाँ पे चांसेस नहीं है और हर बॉल विकेट में फिनिश होता है। स्टिल अभी के लिए मैंने रखा, रोटेशन कर सकते हो। ब्रिट्स को मैं अभी नहीं लूँगा दोस्तों, यहाँ से कैप मैं लूँगा, सीवर मैं लूँगा, ट्रायन मैं लूँगा, ल्यूस नहीं लेने वाला दोस्तों इस मैच में। ट्रायन का रोल बहुत ज़्यादा रहेगा इस मैच में, बहुत ज़्यादा। एलाइस कैप्सी इग्नोर करते हैं अभी के लिए, डर्कसन गिब्सन को इग्नोर करते हुए सोफी एक्लिस्टन पहुंचेंगे। खाका आफ्टर टॉस में भी ऐड कर सकते हो, ग्लेन डीन हम लोग ऐड करते हैं और यहाँ से ना मैं मलावा को बैक कर रहा हूँ। एंड स्मिथ मेरा पसंदीदा दोस्तों प्लेयर है अभी के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन में क्या है कि सीवर बिकॉज ये बॉलिंग कर रही है, बैटिंग करेंगे तो one of the safest captain along with Kapp. एक और चॉइस कॉम्बिनेशन हो रहा है, अगर साउथ अफ्रीका ने बॉलिंग फर्स्ट किया तो कैप को कैप्टन बना के सीवर को वीसी, बट एक अल्ट्रा रिस्की कॉम्बिनेशन है लिंसी स्मिथ को कैप्टन बना के एक्लिस्टन को वीसी, जो आपको ग्रैंड लीग में यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो फिलहाल मैं सेफेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ जा रहा हूँ, कैप एंड सीवर। मे भी अगर इंग्लैंड ने बॉलिंग फर्स्ट ले लिया तो मैं मानता हूँ कैप यूजलेस भी हो सकती है, तब मैं सीवर, एक्लिस्टन एंड लिंसी स्मिथ के साथ जाने वाला हूँ इस मैच में कैप वीसी। फिलहाल ये रहेगा कवरेज, कुछ भी अपडेट आता है अगले मैच के कवरेज के साथ मिलते हैं हम लोग मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। थैंक यू दोस्तों।